हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं स्त्रीधन पर, जो कि आपके मैट्रिमोनियल विवादों में एक बहुत ही अहम टॉपिक होता है। और दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है आज का वीडियो जानने के बाद आप लोगों के बहुत सारे भ्रम भी दूर होंगे और आप में से कुछ लोग अगर कुछ मिस्टेक करने वाले हैं इस मामले में तो वो नहीं करेंगे। और इस चैनल का उद्देश्य भी यही है कि जागरूकता फैलाई जाए, लोगों को बताया जाए कि उनके राइट्स क्या हैं। अब देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि आपका मैट्रिमोनियल विवाद चल पड़ा और मैट्रिमोनियल विवाद में लड़की आप अपने हस्बैंड से दूर रह रही है, यानी वाइफ और हस्बैंड अलग अलग रह रहे हैं। कुछ समय ऐसे गुजर गया, कुछ समय के बाद वाइफ अचानक से फोन करती है कि मैं इतनी तारीख को आपके घर पे आ रही हूँ अपना सामान लेने के लिए। हस्बैंड कहता है ठीक है ना यार, ले जा, कोई बात नहीं, आप ही का सामान है, और वो ले गई, अपना गोल्ड, अपना सोना चांदी सब ले गई। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना। यदि आप ऐसा करते हैं तो या आपके हैंड पे एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो रही है, क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम केसेज में ऐसा होता है कि लड़की अपना सामान ले जाती है, वो कुछ रिटर्न करवाता ही नहीं है। या कुछ मामलों में ऐसा होता है कि दस रुपये या सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे एक कच्चा एग्रीमेंट बना लेते हैं, या कुछ में ऐसा होता है कि एक कागज पर वो लिख करके दे देते हैं। इस कागज की, इस कच्चे एग्रीमेंट की कोई वैल्यू, कोई भी legal वैल्यू नहीं है। कल को आप इस कागज को लेकर के कहीं जाओगे, लड़की ने केवल इतना ही कहना है कि मेरे से डरा धमका के इन्होंने साइन करवाए थे, यानी ऐसे कागज की कोई भी वैल्यू नहीं होती। अगर आप ऐसा कोई कृत्य कर रहे हैं तो सावधान हो जाएं, आपका सामान भी जाएगा और आपके ऊपर मुकदमा भी दर्ज होगा। क्योंकि अधिकतर केसेज में देखा जाता है कि जब भी लड़की आपकी कोई कंप्लेंट वुमेन सेल में करती है, कोई केस डालती है, तो उसमें लिखती है कि मेरा जितना भी सामान था वो सारा मेरे ससुराल वालों ने रख लिया और मुझे खाली हाथ केवल पहने हुए कपड़ों में ही घर से निकाल दिया। अब दोस्तों इसमें से कुछ मामले ऐसे होते हैं जब वास्तव में ऐसा होता है, लेकिन अधिकतर मामलों में ऐसा नहीं होता है। अधिकतर मामलों में यह होता है या तो वो सारा का सारा सामान ले जा चुकी होती है, या फिर वो सेपरेट होने के कुछ दिनों के बाद अपने परिवार वालों के साथ आती है और सारा सामान लेकर के चली जाती है और बाद में मुकदमे में ये चीज लिखवा देती है। अब आप फंस गए, क्योंकि सामान तो आपने पूरा दे दिया लेकिन आपके पास कुछ लिखित ऐसा है ही नहीं, वो एक कच्चा कागज है, वो चलने वाला नहीं है। तो दोस्तों ऐसे में फिर कई बार हो जाता है आपको सामान दोबारा देना पड़ जाता है और आपके ऊपर कई बार पुलिस के द्वारा भी प्रेशर किया जाता है कि भाई सामान लौटाइए, तो फिर ऐसे में आपको दिक्कत आ सकती है। इसलिए जब भी आप सामान वापस करें तो legal प्रक्रिया में जाकर ही वापस करें, सामान को प्रॉपर थाने पे जमा कराएं, वहां से रसीद लें। इस पर मैंने अलग से भी वीडियो बनाया, उस वीडियो को भी आप देख लें, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि इसका प्रोसीजर क्या होता है। पर आपको इस तरह से सामान उनको आउट ऑफ the court बिल्कुल भी नहीं देना है। अब दोस्तों दूसरी बात करते हैं कि आपसे अगर ये मिस्टेक हो ही गई है, मतलब आपने इस प्रकार के कच्चे कागज पे लिखवा करके या कच्चे एग्रीमेंट पे या बिना कुछ लिखत पढ़त के सामान वापस कर दिया है और अब पत्नी ने एक वुमेन सेल में कंप्लेंट डाल दिया कि मेरा तो सारा सामान इन्होंने ही रख लिया था और आपका वो जो लिखत पढ़त कागज है वो कोई मान नहीं रहा है, तो अब ऐसे में आप क्या करें? ऐसे में दोस्तों फिर मेरी राय यही है कि पुलिस को आप अपना स्टेटमेंट यही दें कि मैंने सारा का सारा सामान वापस कर दिया था, मेरे पास अब एक रुपया भी इसका नहीं है। ये स्टेटमेंट आप रिटर्न में दें वुमेन सेल में और उसके बाद पुलिस पर छोड़ दें, वो जो करेगी। यदि पुलिस आपसे कन्विंस हो जाती है तो वो 406 criminal breach of trust की धारा आप पे लगाएगी नहीं, यदि वो कन्विंस नहीं होते हैं तो वो 406 की धारा लगा देंगे। अब 406 की धारा के लिए कोई अलग से एफआईआर नहीं होगी, जो आपकी 498 की एफआईआर है उसी में ये धारा ऐड हो जाएगी।
अब दोस्तों कोई बात नहीं, हो गई तो, लेकिन अब इस चीज़ को उसे साबित भी करना पड़ेगा जो कि वो साबित नहीं कर पाएगी। तो ऐसे में घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर 406 लग भी जाती है तब भी आपका एक ही मुकदमा चलेगा, एक ही बार बेल लेनी पड़ेगी, कोई ज़्यादा आपको टेंशन वाली बात इसमें है नहीं। तो कुल मिला के पहले तो ये ध्यान रखें कि आउट ऑफ the court सामान वापस ही ना करें, सामान legal प्रक्रिया में जाके वापस करें, और अगर वापस कर दिया है तो फिर किसी प्रकार के दबाव में ना आए। ऐसा ना हो कि आपके ऊपर दबाव डाला गया और दबाव में आकर के आप 5 लाख रुपए का सामान वापस करने को रेडी हो गए, जो कि एक्चुअल में आपके पास है ही नहीं। तो ये गलती बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.